आज हम प्लाजों के डिजाइन बनाएंगे यह पेपर मेरा 1.5 इंच का है और ऐसे बहुत सारा पीसिस हम काट लिए है और इसका लंबाई साड़े तीन इंच का है देखिए फिरें साड़े तीन इंच का है अब हम इस पर इस साइट देखिए इस जैसे यहां पर ड्रो किये है इसी टाइप के हम डिजाइन बनाएंगे इसको ऐसे यहां रखेंगे और यहां से सिल लेंगे कि मेरा प्लाजों का डिजाइन है कि दागे को काट लेंगे फिर एक और लेंगे ऐसे फिर यहां पर रखके इस तरह से और यहां से सीधी सीलाई चला लेंगे ऐसे तीर छे में कि यहां दागे को काट लेंगे फिर एक और लेंगे और इसको भी ऐसे यहां से सील लेंगे और धागे को काट लेंगे और इसको इधर से जो मेरा सीलाई है वो नीचे के तरफ आना चाहिए अब इसके अपोजिट सीलेंगे यहां रखेंगे और यहां से एक सीलाई चला लेंगे धागे को काट लेंगे फिर एक और लेंगे और यहां रखेंगे और यहां से सीलाई चलाएंगे धागे को काट लेंगे फिर एक और लेंगे और यहां पर रखेंगे और यहां से सीलाई चला लेंगे और धागे को काट लेंगे ऐसे ही हमको पुरा रेडी करना है ऐसे यहां रखेंगे इसके उपर सियन चला लेंगे फिर एक और ऐसे रखेंगे और यहां से सियन चला लेंगे देख्यो एसे हम रखें तीन को सिल है फिर इसके ओफोजिट एसे तिनरख यह तीनों में चला लेंगे एसे करेंगे अगरखेंगे हम सारे को रेडि कर लेंगे काका देंखे मेरा यह सब गया है यह मैं लाक्त बना रही हूँ रखेंगे ऐसे रखते जाएंगे और स्टिच करते जाएंगे बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है आप भी ट्राइ कीजिए और डिजाइन बताईए कि आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा फ्रेंड और इस साइड भी ऐसे इसके अपोजिट रखेंगे और यहां से सिलाइकोः चला लेंगे इसको पलाजो पर आस्तिन पर कुर्ती के दावन पर कहीं बना सकते हैं बहुत ही प्यारा लगता है अब भी ट्राइए कीजिएगा यहां से ऐसे सिल लेंगे यह मेरा डिजाइन बनके रेडी हो गया और जो एश्ट्रा फेब्रिक है उ ध्यान रहे कि सिलाई नहीं कठ होना चाहिए और इस साइड भी इसको भी काट लेंगे जो मेरा एक्ष्ट्रा फैब्रिक है और यहां से किनारे पे एक सीधी सिलाई चला लेंगे यहां धागे को काट लेंगे और यह मेरा प्लाजो कर निचे कहा है आप अपने हिसाब से ले लिजेगे जितना आपको जितना आपका होगा और यहां से सीधी सिलाई चला लेंगे इसके उपर ऐसे रखना है और ऐसे सीधी सिलाई चला लेना है और इसके उपर से एक सीधी सिल चला लेना है और यह मेरा एक कपड़ा है यह मेरा तेन इंच का है और प्लाजों की हिसाब से उसका लंबाई है इसको पर ऐसे रखना है और इसके उपर से एक सीधी सिलाई चला लेना है कि अराम अराम से चलायेंगे friend यह मेरा कागाच है फटना नहीं चाहिए और एक स्ट्राइबरी को काट लेंगे और जो मेरा कपड़ा है इसको इधर बाहर के साइड फोल्ड करके यहां से फोल्ड करेंगे पूरे में और इसके एक सीधी सी लाई चला लेंगे हम सिलाई चला लिए और धागे को काट लेंगे और एक और इसके साइड में एक और सियन को चला लेंगे यहाँ धागे को काट लेंगे एक्स्ट्रा फेबरिक को भी काट लेंगे देखिए मेरा बन के रेडी हो गया और यह पेपर को हम उल्टे करके निकाल लेंगे देखिए बन के रेडी हो गया कितना अच्छा लग रहा है आप भी ट्राइ कीजिए फ्रेंड और आप भी बनाईए और हमारे चैनल पर नए है तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए देखिए दोनों मेरा बन के रेडी हो गया जब तक के लिए बाइ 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 फ्रेंड